हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टो और चैनल हाइपर ट्रेड़ेज भी मैं हूं महामद सोहेल अगर आप पहली बार यूटूब चैनल पे आये हैं तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों अपलो हॉस्पिटल पे अपने प्रीविएस वीडियो में मैं कुछ अन जस्ट मैं आपको अपलो हॉस्पिटल के ओपर अपडेट दिया था अपलो हॉस्पिटल पे अपडेट दिया था वेर м ίह draft में उपडियो नहीं दीका ऴोडियो में बता दिया कि वह स्थकृण उन प्रोफिच्छ रहेगा söyle का जब अभी recently breakout पे आया है और वो breakout level यह है दोस्तों breakout level यह है और यहां पे support ले रहा है support ले रहा है तो stock के अंदर एक breakdown level है वो breakdown level यहां पे है ठीक है यहां पे है और stock में dividend मिल रहा है क्या मिल रहा है आप यहां पे देखो dividend मिल रहा है तो stock 200 EMA के उपर proper support भी नहीं लिया में का support नहीं लिया यहां पर loose candle formation है loose candle formation के हिसाब से यहां पर जो clubbing होने वाला है I think यह improper करेगा इस थरीखे से improper करेगा इसलिए मैं आज आपको update क्या देने वाला हूं कि stock के अंदर no trading zone level ठीक है no trading zone यह है no trading zone यह no trading zone यह लिए है क्योंकि breakout देने के बाद हम लोगों को क्या चाहिए हम लोगों को में green candle formation चाहिए और इसके अंदर candle form हो रही है जब देखो एक candle trade होती है तो उसका week बनता है और उसका टेल बनता है जिदर उसके candle एक close करता है जब candle बन रहा है तो candle के अंदर ज्यादतर closing अगर आप देखोगे तो यहां पर नीचे closing है उसके बाद यहां पर नीचे closing होने वाला है तो इसके अंदर क्या है sellers trap कर रहे है sellers trap हो trap कर रहे है ठीक है भाई यह उसको trap कर रहे है तो इसके अंदर main क्या पता है main इसके अंदर recent breakdown level है recent breakdown level है जो closing दिया है तो मैं आपको suggest क्या करूंगा अगर stock return आ रहा है return आते हुए इस पर support ले रहा है 4874 तो मैं free telegram group channel में position provide करूंगा दोस्तों अगर नहीं reverse नहीं आ रहा है उपर जाते जाते मझे 5024 का breakout दे रहा है तो मैं definitely stock के अंदर 5352 का level देख रहा हूं पर अभी stock के अंदर 5024 से लेके 4087 के बीच में मैं no trading zone लगा रहा हूं क्योंकि यहां पर trade करने के लायक stock नहीं है दोस्तों यही था update आप बोलों पर अगर आपको stock पर analysis समझ में आया तो video को like करिए share करिए and youtube channel को subscribe कर लेजिए thank you for watching my video